आलकोहुल लोग देखे होंगे जिसको दारू जल्दी नहीं चड़ती लेकिन ये सिप बाहर से दिखता है दरेसल आलकोहुल शरीर में जाने के बाद सिप 6 मिनिट में अपने दिमाग के सेल्स को इफेक्ट करना शुरू कर देता है दोस्तो बहुत से लोग ऐसे बोलते हुए आपने सुने होंगे कि दारू से कुछ नहीं होता हम सालों से पीते आ रहे हैं तो ये वारा फेक्ट आप उनको जरूर सुना देना एक्चुली वर्ल्ड में हर 10 सेकंड में एक इनसान दारू की वज़े से मरता है दोस्तो आप कुछ गलत खा लेते हो तो आप शायद थोड़े से टाइम के लिए बिमार हो सकते हो क्योंकि वो खाया हुआ धीरे धीरे करके वो डाइजेस्ट हो जाता है और उसके बाद जब आप सुबर सुबर टोइलेट जाते हो तो वो निकल जाता है लेकिन दारू की मैटर में ऐसा बिलकुल नहीं है क्योंकि आलकोहल डाइजेस्ट नहीं होता वो शरीड में जाने के बाद तुरंध ही बलड में घुल मिल जाता है दोस्तो कुछ लोग बोलते हैं कि वो लोग गम बुलाने के लिए पीते हैं दरसल बात यह है कि जब भी आलकोहल अपने शरीड में जाता है तो वो दिमाग को थोड़े से टाइम के लिए मेमरी को क्रियेट करने वाली एबिलिटी है उसको खतम कर देता है दोस्तो इस दुनिया में सबसे ज़्यदा दारू पेने वाले लोग रसिया में रेते हैं नोर्मली एक रसियन इंसान पूरे साल में 18 लिटर आलकोहल पी जाता है और यह जो डेंजर लेवल होता है उससे दो गुना है दोस्तो जब कुछ यार लोग साथ में बैठके पीने बैठते है तब यह चर्चा जरूर निकलती है कि इसको नहीं चटी या इसकी कैपेसिटी ज़्यादा है नोर्मली एक सर्वे के मुताबिक जिसकी आँखे नीली रंकी होती है उनकी आलकोहल टोलरेट करने की कैपेसिटी सबसे ज़्यादा होती है दोस्तो इस दुनिया में जितने भी कैंसर के रिलेटेड रोग है उसमें से 30 प्रतिशत कैंसर सिफ आलकोहल अवोईड करने से और हेल्धी डायेट की वज़े से ठीक किये जा सकते है इस दुनिया में सबसे स्ट्रॉंगेस्ट बियर जिसको माना जाता है दोस्तो उसमें 67.5% आलकोहल कंटेंट होता है और इस बियर का नाम है स्नैक वेनम दोस्तो हमारे देश में तो बहुत सारी जगह पे आलकोहल इल्लीगल माना जाता है या फिर अलाउड नहीं है लेकिन यूके में 5 साल से बड़ी उम्र के बच्चों को आलकोहल अलाउड है लेकिन वो लो आलकोहल अपने गर में या फिर कोई प्रावेट जगह पे पी सकते ह दोस्तो जब कुछ यार मिलके पार्टी करने बैठते है तो पीने को लेके थोड़ी छोटी मोटी कॉम्पेटिशन होती रहती है लेकिन एलेक्जांडर दे ग्रेट नाम का जो राजा था उसने अपने शेनिकों के बीच में दारू पिने की कॉम्पेटिशन रखी थी और य हमें कमेंट करके जरूर बताएगा और आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक किजिए शेर किजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब किजिए ताकि हर एक इंट्रेस्टिंग वीडियो आप तक पहुँचते रहे थेंक यू सो मच